आपको बता दे मुंबई मायोजित रीटेल असोसियेशन ओफ इंडिया ने रीटेल सीएफो समिट का आयोजिन किया है और इस कारिक्रम में जी बिजनस समाधाता सौरप पांडे ने वी मार्ट के सीएफो आनन अगरवाल और मेट्रो ब्रांस के सीएफो कौशल पारेक से खास बातचीत किया है आपको भी इस इंटर्व्यू का अंच सुनाते हैं किस तरह का आप रिस्पॉंस देखने के उमीद कर रहे हैं अभी फैस्टिव सीजन में वैसे करीब देड़ मेना बाकी है बट डेफिनिटली आज रीटेलर जो उसके लिए जितनी तयारी करनी होती है वो उस समय हम काफी जो शोर से तयारी में लगे हैं क्योंकि पहला हाफ जो था साल का बहुत ज़्यादा इवेंट फुल नहीं था महंगाई की मार ज़्यादा थी एंड इस्पेशली जिन मार्केट्स में हम लोग ऑपरेट करते हैं टीर टीर त्री मार्केट्स में वहां पे थोड़ा ज़्यादा प्रेशर था बारिशें इस बार अभी तक तो न सेल्स देते हैं ऐसा हमारा पुराना एक्सपिरेंस है तो अभी तक तो यहीं उमीद है कि जो सेकेंड हाफ अफ दी एर है ऑक्टोबर के बाद का जो समय आने वाला है वो थोड़ा सा स्ट्रॉंग होना चाहिए अगर डिमांड की बात की जाए पैटन की बात की जाए तो इस फुटवेर भी हम उफर करते हैं लेकिन फुटवेर में अभी उतनी तेजी हमें नहीं नजर आ रही जितनी अपैरल में तेजी नहरा रही है हम समझना जाएंगे कि किस तरह से जो आने वाला फेस्टीव सीजन है वह आप देख पा रहे हैं फेस्टीव सीजन अभी ऑक्टोबर से शुरू होगा बट बेस वान दी करेंट ट्रेंज हम लोग देख रहे हैं यह हमारा एक्सपेक्टेशन है लास्टीव में जैसे कि आप आपको पता होगा फर्स दो क्वाटर में पेंट डिमांड का इंपेक्ट था वह उसका इफेक्ट जाता हुआ दिखेगा तो सही माइनों में बहुत टाइम बाद एक प्रॉपर कंपेरिजन का भी पिरिएड होगा और एक्सपेक्टिंग के स्ट्रॉंग पैसिव डिमांड रहनी जैसे अगर केपिक्स प्लैन की बात किजाए केपिक्स प्लैन और ओर औ सो हमारे हम केपिटल लाइट मॉडल को फॉलो करते हैं सो हमारा कोई भी मैनिफेक्टरिंग नहीं है मैं पर्चेस पूरा ओट्सोर्स होता है इन तरम्स अफ स्टोर ओपनिंग हमने निक्स दो साल में दो सो स्टोर का गाइडन्स दिया था फर्स्कॉर्टर में हमने 27 स्टोर अल्रेडी ओपन किये हैं सो वी आर मोर और लेस्ट अन ट्रैक टु अचीव द गाइडन्स रम ने दिया था सो स्टोर का इन फर्ट वेंडिफोर